अगला प्रश्न है हमारे पास, प्रश्न संख्या नौ। समुद्र तल से 75 मीटर ऊंची लाइट हाउस के एक शिखर से देखने पर दो समुद्री जहाजों के अवनमन कोण 30 डिग्री और 45 डिग्री हैं। मतलब एक लाइट हाउस है समुद्र के तल, तट पे, मतलब जो समुद्र का एंड होता है वहां पे एक लाइट हाउस है, उससे देख रहा है वो दो जहाजों को जो एक दूसरे के आगे पीछे है। यदि लाइट हाउस के एक ही ओर एक जहाज दूसरे जहाज के ठीक पीछे हो तो दोनों जहाजों के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। पहली बात तो ये एक लाइट हाउस दे रखा है जिसकी ऊंचाई दे रखी है हमें 75 मीटर, है ना, समुद्र तट से। समुद्र तट मतलब नीचे यहाँ समुद्र है, यहाँ पे पानी है, ठीक है। यहाँ पे एक लाइट हाउस है, लाइट हाउस की 75 मीटर ऊंची है। लाइट हाउस कितना है? 75 मीटर ऊंचा है। अब यहाँ पे क्या है, दो जहाज हैं, मान लेते हैं एक जहाज ये है, दूसरा जहाज यहां है, ठीक। अब वो क्या कह रहा है, इन दोनों जहाज के अवनमन कोण 30 व 45 हैं, दो कोण दे रखे हैं। तो देखो एक लाइन ड्रॉ करते हैं, दूसरी लाइन ड्रॉ करते हैं। एक लाइन आपकी ये हो गई, दूसरी लाइन आपकी ये हो गई, ठीक है। कोई डाउट, कोई दिक्कत? दोनों जहाजों से दो लाइनें हो गई। अब वो कह रहा है अवनमन कोण, अवनमन कोण कहां बनता है? हमेशा ऊपर, यानी इसकी जो क्षैतिज रेखा होगी ऊपर उससे बनेगा, है ना। ऊपर जो क्षैतिज रेखा होगी कैसे दे रखे हैं, कोण क्या दे रखे हैं, 30 डिग्री और 45 डिग्री, पहला 30 दूसरा 45, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो गया 30 और ये हो गया 45। बताओ कोई डाउट यहाँ पे नहीं है ना। अब थोड़ा नामकरण कर लें इसका, A B C D, A B C D, चार नामकरण हमने इसके कर लिए। अब देखो इसको कैसे करेंगे, हमें बताना है सी डी, ये सी डी बताना है हमें। ये हम मान लेते हैं एक्स मीटर, ठीक है, और इसे मान लेते हैं वाई मीटर, ठीक बेटा। ये एक्स मीटर, ये वाई मीटर मान लेते हैं। हमें एक्स मीटर ज्ञात करना है इस प्रश्न में दोनों जहाज के बीच की दूरी, ठीक है। तो कैसे करेंगे देखो, सॉल्यूशन देखो बेटा इसका। त्रिभुज एबीसी में, पहले एबीसी की बात करते हैं, त्रिभुज एबीसी में क्या दिया है? देखो टेन थीटा, थीटा मतलब है 45 डिग्री बराबर क्या होगा? लंब बटे आधार, लंब बटे आधार मतलब बेटा A B upon B C. A B कितना है? 75 और बी सी कितना है? वाई, वाई माना है हमने, तो टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू वन बराबर पचहत्तर बटा वाई, तो वाई बराबर कितना आ गया? 75। तो वाई की वैल्यू तो आ गई 75, यानी कि जो पहला जहाज है वो समुद्र तट से कितनी दूर है? 75 मीटर दूर है। ठीक है, तो यहाँ पे हमें ये नहीं निकालना, बट हमें क्या निकालना था? पूरा। अब बात करते हैं त्रिभुज ए बी डी की, ए बी डी, तो टेन तीस, टेन थर्टी बराबर क्या होगा? A B upon D B. Tan तीस का मान कितना होगा? टेन तीस का मान एक बटे अंडर रूट तीन होगा, है ना बेटा। अब ए बी कितना है? 75 मीटर और डी बी कितना है? एक्स और वाई दोनों को मिला दे अगर हम, तो एक्स प्लस वाई, यही है। इन दोनों का आपस में गुणा करो, ऐसे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दो, तो एक्स प्लस वाई बराबर पचहत्तर अंडर रूट थ्री, और यहाँ पे y का मान रख दीजिए। देखो y की वैल्यू कितनी निकल के आई है? Y की वैल्यू निकल के आई थी 75, तो 75 वैल्यू रख दीजिए, तो x बराबर पचहत्तर अंडर रूट तीन माइनस पचहत्तर, तो x बराबर बेटा 75 कॉमन ले लो, अंडर रूट तीन माइनस वन, अंडर रूट तीन माइनस वन, यहाँ पे करते हैं इसको सॉल्व। अब देखो अंडर रूट तीन की वैल्यू कितनी होती है जरा बताओ मुझे। x बराबर पचहत्तर गुणा अंडर रूट तीन की वैल्यू 1.732, यही लिखते आए हैं अभी तक हम, है ना, 1.732 माइनस वन, तो माइनस वन करोगे तो कितना बचेगा? 0.732। जब 0.732 यहाँ पे बचेगा तो 75 में उसका क्या कर दोगे आप? गुणा, तो 75 इंटू zero point seven three two. अब इन दोनों का आपस में आप गुणा कर दो, इन दोनों का आपस में जब आप गुणा करोगे तो ये आपको मिलेगा बेटा 54.9, 54.9 मीटर। तो दोनों जहाज के बीच की दूरी कितनी हुई? चौवन, चौवन पॉइंट नौ, चौवन पॉइंट नौ तुम्हारे दोनों जहाज के बीच की दूरी आ गई। एक्स, एक्स का मान जो हमने बताया था एक्स मीटर, तो सी डी कितना निकल के आया? चौवन पॉइंट नौ मीटर। यही आपका आंसर है। ठीक है बेटा, चार नंबर पक्के, चार नंबर हो गए एब्सोल्यूट पक्के। देखो प्रश्न तो इंपॉर्टेंट है वाकई, क्यों? क्योंकि ये प्रश्न कम से कम तीन से चार बार हमारा एग्जाम में आ चुका है, है ना। तीन से चार बार हमारा एग्जाम में एक प्रश्न पूछा जा चुका है, इसलिए प्रश्न हमारा इंपॉर्टेंट है। आप इसे कतई ना छोड़ें और हमेशा अच्छे से ध्यान से करेंगे। आपने अगर ये जो एंगल है वो ध्यान से बना लिए तो आप गलती नहीं करेंगे। देखो ध्यान रखना, अगर आप यहाँ से ऊपर देखोगे तो एंगल कम बनेगा, यहाँ से देखोगे एंगल ज़्यादा बनेगा। तो इसमें कंफ्यूज ना हो कि पहले एंगल कौन सा रखा जाएगा, बाद में कौन सा आएगा। ठीक है, तो ये आपका आंसर आ गया, आंसर आ गया, इसका मतलब क्वेश्चन सॉल्व, सॉल्व मतलब आपके चार नंबर हो गए बेटा पक्के।